वर्चुअली लोगों का इलाज करना चाहिए। मैं वर्चुअली लोगों का इलाज कर रहा हूँ, मेरे पेशेंट एडमिट नहीं होते और हम वर्चुअली उनका इलाज करते हैं।
वो आपसे कैसे जुड़ सकते हैं?
हाँ, मेरे को तो जुड़ना सबसे आसान है। मैं चलूँगा कि 50 लाख लोग को माइनर इन्फेक्शन साथ में हो रहा है, माइनर इन्फेक्शन साथ में हो रहा है, घर में है या उनको बीमारी है।
मान के को तो कोई
और अगर ऐसा होता है तो करीबन point three point four percent population very infected है।
नमस्कार, मेरा नाम केशव कुमार झा और आप mubh Media देख रहे हैं। इस वक्त हमारे साथ पद्मश्री dr kk aggarwal जी हैं। इनसे जानेंगे कि जिस तरह से देश भर में लगातार कोरोना के मामला एक बार फिर बढ़ रहा है और दो लाख से ज़्यादा केसें आ रही हैं सर, फिर से लोग डर गए हैं। क्या दो हज़ार बीस में जो स्थिति पैदा हुई थी इस समय, क्या अब वही स्थिति या उससे भयानक स्थिति पैदा होने जा रही है?
से नंबर ऑफ केसेस तो तीन से पाँच लाख के बीच में पर डे पहुंचेंगे। और ये भी याद रखिए कि हर एक बीमारी पे तीस अनडायग्नोज केसेस होते हैं। तो अगर आज मैं दो लाख केसेस रोज़ का लेके चलूँ तो मैं ये मान के चलूँगा कि पचास लाख लोग को माइनर इन्फेक्शन साथ में हो रहा है, माइनर इन्फेक्शन साथ में हो रहा है, घर में है या उनको बीमारी है। और अगर ऐसा होता है तो करीबन point three point four percent population very infected है। तो मैं ये कह सकता हूँ कि वायरस आज की डेट में घर घर में पहुँच गया है। और अगर ये घर घर में पहुँच गया है तो दस करोड़ लोगों को ये वायरस इन्फेक्ट करेगा, दस प्रतिशत पॉपुलेशन को इन्फेक्ट करेगा। कुछ दिखाई देंगे, कुछ अपने आप ठीक हो जाएंगे, कुछ सीरियस होंगे। मौका है मिटिगेशन का। मिटिगेशन का मतलब है कि हर फैमिली घर में बैठ के डिसाइड करे कि अगर हो गया तो किसको बचाना है। उसे बोलते हैं हम ट्रायज एंड मिटिगेशन। दस साल से कम के बच्चे अपने आप ठीक हो जाएंगे, मेंस्ट्रुएटिंग औरतें अपने आप से ठीक हो जाएंगी, जिन लोगों को वैक्सीन लग चुका है उन्हें सीरियस नहीं होगा, जिनको पहले कोविड हो चुका है शायद उनको सीरियस ना हो। तो हर फैमिली अपने घर में दस लोगों में से आइडेंटिफाई करे कि एक आदमी बच गया जो सीरियस होके मर सकता है, उसको बचाए। तो यही मिटिगेशन कहलाता है कि आप ट्रायज करिए और उन लोगों को जिनको सीरियस हो सकता है उनको पहले से कोई प्रिवेंटिव की दवाइयाँ दे क्या, कॉम्प्लिकेशंस को प्रिवेंशन की दवाइयाँ दे क्या, ये मौका है। अगर आप वेट करोगे आज की डेट में तो रोओगे कि जी बेड नहीं मिल रहे, बिस्तर नहीं मिल रहा, डॉक्टर नहीं मिल रहे, दवाइयाँ नहीं मिल रही। उससे अच्छा है आज के डेट में आप कैलकुलेट करो कि अगर मेरे घर में कोरोना आ गया तो सबको होगा, और अगर सबको कोरोना एक बारी में हो गया तो मैं अपने घर को कैसे मैनेज करूँगा।
मेरा एक सवाल ये भी है सर आपसे कि लगातार जो मतलब हाई लेवल के मतलब जो बड़े लोग हैं, मुख्यमंत्री हो गए या अभिनेता होंगे या समाज सेवी के बड़े लोग हैं, आपने भी वैक्सीन लिया था, लेकिन अधिकतर लोग कोरोना वैक्सीन लेने के बाद पॉजिटिव हो रहे हैं, वो क्यों हो रहे हैं?
कोरोना के बाद में सरकार ने खुद ही कहा है कि मेरा वैक्सीन सत्तर परसेंट काम करेगा, तो तीस प्रतिशत लोगों को तो कोरोना होगा ही होगा। सौ में से अगर सरकार ने खुद ही तो कहा है ना कि हमारा वैक्सीन डीसीजीआई ने ये क्या कहा है कि हमारा वैक्सीन सत्तर प्रतिशत लोगों में काम करेगा। इसका मतलब क्या है कि तीस प्रतिशत में काम नहीं करेगा, और तीस प्रतिशत में काम नहीं करेगा तो सौ को वैक्सीन लगेगा, तीस को तो इन्फेक्शन होगा। ये तो सरकार ने भी माना है, डीसीजीआई ने भी माना है, वैक्सीन में भी माना है। जब वैक्सीन लगवाने जा रहे हो उस पर भी लिखा हुआ है कि एफिकेसी इज़ सेवेंटी परसेंट। बात यह की थी कि बाकी तीस प्रतिशत को सीरियस नहीं होना चाहिए था, बाकी तीस प्रतिशत मरने नहीं चाहिए थे, बाकी तीस प्रतिशत इन्फेक्शियस नहीं हुए थे, वो गलत हो गया। बाकी के इन तीस के अंदर में सीरियस केसेस भी आ रहे हैं, एक दो मर भी रहे हैं उसके अंदर में, और ये इन्फेक्शियस भी है। लेकिन तीस परसेंट तो फेल होगा ही होगा ना। ये तो कहाँ लिखा है कि हंड्रेड परसेंट इफेक्टिव होगा।
मतलब योगी आदित्यनाथ इसीलिए कोरोना पॉजिटिव हो गए कोरोना वैक्सीन लेने के बाद।
बहुत लोग होंगे, सभी को होगा। आज की डेट में तो तीस प्रतिशत में तो आओगे ना सौ के अंदर में। अब वो योगी हैं कि कोई भी हैं, तीस प्रतिशत जब फेलियर रेट ही तीस परसेंट है, तो पहले ये लोग कह रहे थे कि ये तीस प्रतिशत को सीरियस नहीं होगा, वो देखते हैं बस।
सीरियस भी हो रहा है, लोग मर भी रहे हैं, जो वैक्सीन ले लिया वो मर,
आ, पहले वैक्सीन के बाद में कुछ लोग मरे हैं, बट अब उसमें डाउट है कि एंटीबॉडी बनी थी नहीं बनी थी, बनी थी इसलिए मर रहे या नहीं बनी थी इसलिए मर रहे, वो समय बताएगा। बट तीस प्रतिशत लोगों को अगर भारत में इस वक्त में एक करोड़ कोरोना को आप लगाओगे तो तीस लाख को कोरोना होना चाहिए। ये तो डीसीजीआई मान रहा है, ये तो कंपनी वाले खुद ही कह रहे हैं। तो इसका मतलब ये है कि आपको आप सत्तर में आओगे कि तीस में आओगे, मास्क पहनो।
मतलब एंटीबॉडी कब तक डेवलप हो जाता है वैक्सीन लेने के बाद, कितने दिनों बाद?
सरकार ने अभी तक कोई टेस्ट मापदंड तैयार नहीं किया है कि हम एंटीबॉडी टेस्ट कर सकते हैं। अभी जो मार्केट में एंटीबॉडी टेस्ट हो रहे हैं किसी को नहीं पता वो रिलायबल है कि नहीं है। आईसीएमआर की तरफ से अभी कोई टेस्ट रिकॉर्ड होके सामने नहीं आया कि ये वाली एंटीबॉडीज़ काम कर रही हैं या ये एंटीबॉडी का टेस्ट है।
मतलब सब फोकस पे ही चल रहा है अभी, फोकस पे ही चल, अनुमान पे ही चल रहा है।
सब कुछ अनुमान पे चल रहा है। वैक्सीन लगाओ, अपने आप को प्रिवेंट करो, दोबारा होगा, वैक्सीन के बाद भी दोबारा होगा, कोरोना के बाद भी दोबारा होगा। ठीक है, मेरे पास में कितने केसेस हैं, कोरोना हुआ, वैक्सीन लगा, फिर वैक्सीन लगा, फिर कोरोना हो गया, ये भी हो रहा है। सो जितना अपने आप को बचा सकते हो बचाओ। नमस्कार।
कोरोना वैक्सीन लेने के बाद भी मौत हो सकती है, मौत दोनों डोज लेने के बाद।
कोरोना वैक्सीन के बाद में आपकी डेट में जब तक कोई केसेस नहीं आएंगे मैं नहीं बता सकता, बट थियोरेटिकली यस, कैसे रोकोगे? अगर न, अगर वायरस म्यूटेट कर गया, नया वायरस आ गया तो क्यों नहीं होगी? हाउ विल यू से कि नहीं हो सकती?
थ्योरेटिकली एस मैंने अभी केस नहीं देखा, मैंने फर्स्ट वैक्सीन के बाद में दो मौतें देखी हैं, पर सेकेंड वैक्सीन के बाद में
तो मेरा एक दो सवाल आपसे और हैं कि जो लोग कोरोना पॉजिटिव हो रहे हैं, क्योंकि अब अस्पताल में बेड नहीं मिल रही, अस्पताल में बेड है ही नहीं, जिसके कारण वो घर पे रहकर अपना इलाज कैसे कर सकते हैं, कौन सी दवाई ले सकते हैं और क्या मतलब एहतियात बरतना चाहिए उनको घर पे रहकर,
जैसे घर में रह के आप 98% लोग घर में बैठ के अपना इलाज कर सकते हैं। आप किसी भी अपने लोकल डॉक्टर से संपर्क में आइए और हर डॉक्टर को अपना वर्चुअली लोगों का इलाज करना चाहिए। मैं वर्चुअली लोगों का इलाज कर रहा हूँ, मेरे पेशेंट एडमिट नहीं होते और हम वर्चुअली उनका इलाज करते हैं।
वो आपसे कैसे जुड़ सकते हैं?
हाँ, मेरे को तो जुड़ना सबसे आसान है, मेरे को तो कोई डिफ़िकल्टी नहीं है। मेरा नाम तो हर जगह लिखा हुआ है, गूगल में जाओगे मेरा नंबर, ईमेल सब आप ढूंढ सकते हैं।
वर्चुअल आपके साथ कैसे जुड़ सकते हैं, गूगल मीट के जरिए या यूट्यूब के जरिए
एट फोर फेसबुक और यूट्यूब के ज़रिए मेरे से जुड़ सकते हैं।
आपसे जुड़ सकते
Eight four one four seven three one one six double seven मेरा जूम आईडी है, जो ओपन रहता है, उसके ज़रिए मिल सकते हैं।
हैं? इसका कोई फीस भी नहीं है,
जी नहीं, थैंक यू.
मतलब फिर से आप लोगों का मतलब इलाज करते हैं,
अगर कोई आदमी मेरे से वन टू वन मीटिंग चाहता है तो उसको पेमेंट देना होता है, heart care foundation of India को डोनेट करना होता है, मेरे को फीस नहीं लगती है।
कोई डोनेशन देना होता है, मतलब
लेकिन अगर उसने ग्रुप में आना है, नहीं, दवाइयाँ हम अभी ऐसे प्लेटफॉर्म पे नहीं बोल सकते, वो अलाउड भी नहीं है बोलना।
दवाइयाँ कौन सा खा सकते हैं, कौन सा दवाइयाँ रख मतलब कोई एहतियात की मशीन वगैरह कौन सा रख सकते हैं, ऑक्सीजन वगैरह
S P O two monitor है, सिर्फ वो रखिए, that's it, thank you.
तो अगर आप कोरोना पॉजिटिव होते हैं तो घर से भी आप इस तरह से ठीक हो सकते हैं और डॉक्टर के के अग्रवाल जी से आप जुड़ सकते हैं और इनसे सलाह ले सकते हैं ऑनलाइन भी, इनके जूम आईडी के जरिए और यूट्यूब फेसबुक के जरिए। कैमरामैन राहुल के साथ Keshav Kumar Jha, mubh media, Delhi.
Subscribe now and press the bell icon. Never miss an update.